जो सबसे बड़ा बुद्धिजीवी वर्ग है ब्राह्मण समाज, उस वर्ग का व्यक्ति अगर किसी जाति विशेष पे और खास करके क्षत्रियों के ऊपर टीका टिप्पणी किया है, उन्होंने कहा है कि कुछ दिनों पहले कि भाई शुरुआत उन्होंने की थी महिला बिल से कि देश में महिला बिल लागू हो गया है और लगभग 33% जो है भागीदारी महिला बिल में महिलाओं की हुई है और उसका उनकी पार्टी और उनके जो भी सहयोगी दल हैं वो उसका समर्थन कर रहे हैं। लेकिन उसमें कहीं से भी ये जो बात हुई कि खेत ठाकुर का, खलिहान ठाकुर का और क्या कहते हैं अनाज ठाकुर का और मेहनत किसी और का, इस तरीके का कुछ उन्होंने टीका टिप्पणी दिया एक विशेष जाति के ऊपर, मैं कहूँगा कि राजपूत जाति के ऊपर। मैं एक बात बताना चाहता हूं और मैं उनको उन्हीं के भाषा में एक बात कहना चाहता हूं कि देश सबका, धर्म सबका, सिर कटा ठाकुर का, सेना ठाकुर की, राज ठाकुर का, युद्ध में बलिदान ठाकुर का, तुम्हारा क्या, तुम्हारा क्या मनोज झा जी, जौहर ठाकुराइन की, सिर कटा तो धर लड़ा ठाकुर का, तुम्हारा क्या। देश की हर रियासत दान की ठाकुर ने तो ये भारत देश बना, खुद के लिए कुछ नहीं रखा, वो दिल था ठाकुर का। आपको भी पता होगा कि जब सामाजिक समरसता की बात आई तो सबसे पहले अगर किसी ने ओबीसी वर्ग को और भी किसी वर्ग को अगर कि कोई भी हक और अधिकार देने का काम किया है तो एक राजपूत ने हक और अधिकार देने का काम किया है, उनका नाम है आदरणीय वीपी सिंह जी। उन्होंने मंडल कमीशन आयोग लागू करके सबको समान अधिकार दिया, उनको आरक्षण दिया, 27% आरक्षण ओबीसी को किसी राजपूत जाति ने दिया। और इतिहास की बात मैं करूं तो अगर इतिहास में से क्षत्रियों का नाम हटा दिया जाए, राजपूतों का नाम हटा दिया जाए, तो इतिहास में कुछ भी नहीं बचेगा। लालू जी ने समर्थन किया है उनका, क्यों नहीं करेंगे समर्थन मनोज झा जी के बात का? हाँ, विद्वान है वो, बहुत विद्वान है, प्रकांड पंडित है वो। कहते हैं ना कि गुलों को जब भी जरूरत पड़ी तो लहू से सींचा है हमने, आज गुले बाहर आ गई तो कहते हो तुम्हारा काम क्या है। लालू जी की पार्टी का जब स्थापना हुआ था तो उसमें पूछ लीजिएगा कि कौन कौन क्षत्रिय लोग थे और कौन क्षत्रिय था जो लालू जी को बिहार की गद्दी पे लाके खड़ा कर दिया। अन्यथा लालू जी क्या रहते ये सब जानता है। देश के हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री, हमारे पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जी ने और उनके बदौलत लालू यादव जी आज हमारे देश में एक बड़ा नाम और एक बड़ा चेहरा बन पाए। और उनका बलिदान है, उनका बलिदान है कि आज लालू जी चीफ मिनिस्टर बने, तब ना जाके आगे आगे बढ़े हैं विश्वनाथ प्रताप सिंह। और आज बात करते हैं अब जितने जितने लोग हैं, जितने जो सामाजिक समरसता की बात करते हैं, आदर ये कर्पूरी ठाकुर जी, कर्पूरी ठाकुर जी को राजनीति में कौन लाया, जरा पढ़ लीजिएगा उनकी जीवनी को। आदरणीय सूर्यदेव सिंह, उन्होंने उनको यहाँ लाया अपनी, और उसके बाद जाके आज बिहार के मुख्यमंत्री बने। और बात करते हैं कि भाई हम कौन हैं। और मैं कहता हूं कि अगर ठाकुरों का थोड़ा भी जमीर बचा है, मैं अस्तित्व तो खत्म ही हो गया है, जमीर थोड़ा सा बचा है, तो अभी भी वक्त है, एक मंच पे खड़ा हो जाइए और एक जगह पे आइए, क्योंकि आज वो समय आ गया है जब आपकी आन बान और शान की लड़ाई लड़ी जा रही है। और अगर आज हम दुबक के घरों में रहेंगे तो आने वाला इतिहास हमको माफ नहीं करेगा।